Hello friends, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो NEET twenty twenty के सेकेंड राउंड counselling से रिलेटेड होगी। आप सभी को पता है ऑल इंडिया कोटा के through first and second round की counselling आपकी कंप्लीट हो चुकी है। अगर मैं बात करूँ statewise कोटा की, तो statewise कोटा के अंदर फर्स्ट राउंड की जो आपकी counselling है और फाइनल जो रिजल्ट है, कॉलेज अलॉटमेंट, वो सब आपका डिक्लेयर हो चुका है ऑलमोस्ट सभी कॉलेज सभी स्टेट्स के अंदर। अब मैं बात करूँ सेकेंड राउंड counselling की, तो सभी स्टेट्स की सेकेंड राउंड counselling का प्रोसीजर अभी आपका स्टार्ट होने वाला है। तो मैं इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस की बात करूंगी कि सेकेंड राउंड counselling के अंदर सभी स्टेट्स का statewise अलग अलग नोटिस दिए गए हैं और सबके नोटिस अलग अलग है। तो उन नोटिस के अंदर जो इंस्ट्रक्शंस दी गई है, कौन से इंस्ट्रक्शंस आपको फॉलो करनी है, तो ये जानने के लिए आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो सबसे पहले मैं लेती हूँ उत्तराखंड स्टेट, ठीक है, statewise सभी सभी स्टेट्स लिए जाएंगे। तो सबसे पहले मैं उत्तराखंड स्टेट लेती हूँ। तो इसके अंदर सेकेंड राउंड की counselling को लेकर क्या क्या इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दी है, देखिए। NEET U G two thousand twenty Uttarakhand राज्य केंद्रीयकृत counselling की द्वितीय एवं आगामी counselling चरणों हेतु महत्वपूर्ण निर्देश व नियम व शर्तें, ठीक है। ये ओनली सेकंड राउंड counselling नहीं, आगे जो भी राउंड होने वाले हैं, mop up round, stray vacancy round, उन सभी के लिए ये इंस्ट्रक्शंस दी गई है। तो ये आपको पूरा अच्छे से पढ़ना है। जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो मैं ले लेती हूँ, ठीक है। स्टार्टिंग में देखिए, उत्तराखंड में जो सेकेंड राउंड counselling में है, इच्छुक अहर निम्न अभ्यर्थी प्रतिभाग कर सकते हैं, ठीक है। दिया है प्रथम चरण में पंजीकृत ऐसे अभ्यर्थी जिन्हें प्रथम counselling चरण में कोई भी सीट आवंटित नहीं हुई हो। ओके, नेक्स्ट है ऐसे पंजीकृत अभ्यर्थी जिन्होंने बोर्ड द्वारा प्रथम चरण में आवंटित सीट पर निर्धारित समय अंतर्गत प्रवेश परीक्षा पूर्ण कर ली हो और द्वितीय चरण में सीट अपग्रेडेशन हेतु प्रतिभाग कराना चाहते हो। नेक्स्ट है ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने बोर्ड द्वारा प्रथम चरण में आवंटित सीट पर निर्धारित समय अंतर्गत प्रवेश प्रक्रिया पूर्ण न की हो और द्वितीय चरण में सीट आवंटन हेतु प्रतिभाग करना चाहते हो। आगे है ऐसे पंजीकृत अभ्यर्थी जिन्होंने प्रथम चरण counselling में पंजीकरण ना कराया हो और द्वितीय चरण में सीट आवंटन हेतु प्रतिभाग करना चाहते हो, ठीक है। ये स्टूडेंट्स है जो सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ये कंडीशंस दी गई है। सेकंड पॉइंट क्या दिया है, यदि प्रथम चरण में पंजीकृत हुए अभ्यर्थी द्वितीय चरण counselling की प्रक्रिया में अब सम्मिलित न होने के इच्छुक हो अथवा अपनी पूर्व प्रवेशित सीट से संतुष्ट हो, तो उन्हें ये सलाह दी जाती है कि वे द्वितीय चरण counselling हेतु पुनः पंजीकरण चॉइस फिलिंग न करें, जिससे इस सीट को किसी अन्य हर इच्छुक अभ्यर्थी को मेरिट के क्रम में नियम अनुसार आवंटित किया जा सके और सीट ब्लॉकिंग जैसी कुप्रथा को भी रोका जा सके, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि आपकी सीट ब्लॉक नहीं हो पाएगी। आगे दिया है आवेदन प्रक्रिया केवल ऑनलाइन आधार पर।
सेकेंड councelling चरण में भाग करने हेतु पंजीकरण धनराशि तीन हज़ार केवल ऑनलाइन प्रणाली क्रेडिट, डेबिट और नेट बैंकिंग के आधार पर ऑनलाइन जमा की जाएगी। तो फ्रेंड्स जो पेमेंट रहेगी वो थ्री थाउजेंड रहेगा, ठीक है, सेकेंड राउंड के councelling के लिए रजिस्ट्रेशन जो फ़ी है। आगे दिया है, जिन अभ्यर्थियों द्वारा प्रथम चरण councelling में पंजीकरण शुल्क तथा धरोहर राशि दोनों जमा की गई है, यदि वो द्वितीय चरण councelling में प्रतिभाग कराना चाहते हैं तो उन्हें विश्वविद्यालय की website W W W dot H N B U M U dot A C dot in पर जाकर स्वयं को पुनः पंजीकरण करवाते हुए ऑनलाइन आवेदन वांछित अभिलेख अपलोड कर नवीन चॉइस फिलिंग करनी अनिवार्य होगी। अपितु ऐसे अभ्यर्थियों को दोबारा पंजीकरण शुल्क तथा धरोहर राशि जमा नहीं करनी होगी। आगे दिया है, जिन अभ्यर्थियों द्वारा प्रथम चरण में मात्र पंजीकरण शुल्क रुपए थ्री थाउजेंड जमा किया पर परंतु धरोहर राशि जमा नहीं की गई थी, वे धरोहर राशि को जमा करवाते हुए पुनः पंजीकरण करवाकर ऑनलाइन आवेदन भर वांछित अभिलेख को अपलोड कर नवीन चॉइस फिलिंग करते हुए द्वितीय चरण councelling में प्रतिभाग कर सकते हैं। जिन अभ्यर्थियों द्वारा प्रथम चरण में पंजीकृत शुल्क तथा धरोहर राशि दोनों ही जमा नहीं किए गए हैं, वे बिंदु संख्या जीरो तीन में दिए गए निर्देश अनुसार पंजीकरण शुल्क तथा धरोहर राशि दोनों ही जमा कर पंजीकरण करवाकर ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भर वांछित अभिलेख अपलोड कर नवीन चॉइस फिलिंग करते हुए द्वितीय चरण councelling में भाग ले सकते हैं। एक्चुअली ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए हैं इंस्ट्रक्शंस के अंदर, ये सभी स्टेट्स पे लागू होते हैं, सभी स्टेट्स के अंदर, क्योंकि ओनली जो स्टूडेंट्स का कन्फ्यूजन है वो कन्फ्यूजन क्लियर किया गया है इन पॉइंट्स में। अब देखिए आगे दिया है, जिन अभ्यर्थियों द्वारा प्रथम चरण councelling में पंजीकरण शुल्क तथा धरोहर राशि दोनों जमा की गई हो तथा वे यदि पूर्व में चयनित किए गए कोटे state quota all India management quota के विकल्प में परिवर्तन करते हुए सेकेंड राउंड councelling में प्रतिभाग कराना चाहते हो तो इस हेतु उन्हें विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर जाकर स्वयं को पुनः पंजीकरण करवाते हुए नवीन कोटे के विकल्प का ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरते हुए चयन करना होगा। उसके बाद वे ऑनलाइन आवेदन फॉर्म वांछित अभिलेख अपलोड कर नवीन चॉइस फिलिंग करते हुए द्वितीय चरण councelling में प्रतिभाग कर सकते हैं। ऐसी दशा में यदि अभ्यर्थी द्वारा पूर्व में जमा की गई धनराशि ज़्यादा है तो उन्हें कोई अतिरिक्त धरोहर धनराशि जमा नहीं करनी होगी। देखिए फ्रेंड्स, ये पूरा पढ़ लीजिए, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एट्थ में जो रेड में दिया है वो भी हम देख लेते हैं। द्वितीय राउंड councelling में प्रतिभाग करते हुए प्रत्येक इच्छुक अहर अभ्यर्थियों को निर्धारित समय अवधि में पंजीकरण पुनः पंजीकरण करने के उपरांत ऑनलाइन आवेदन फॉर्म को भरते हुए समस्त वांछित अभिलेख अपलोड कर नवीन चॉइस फिलिंग करना अनिवार्य होगा। ठीक है, और ये क्या दिया है, यदि कोई इच्छुक अहर अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन प्रपत्र में भरी गई किसी सूचना अपलोड किए गए मूल अभिलेखों की स्कैन पी डी एफ कॉपी तथा सेकेंड राउंड हेतु भरी गई चॉइस फिलिंग में कोई भी परिवर्तन कराना चाहते हैं तो अभ्यर्थी को द्वितीय राउंड councelling हेतु पंजीकरण की निर्धारित तिथियों के दौरान ही संशोधन हेतु पाँच सौ, मतलब यदि आपको चेंज करना चाहते हैं तो उसकी भी अलग से फ़ी है और वो पाँच सौ फ़ी रहेगी।
और ये विलंब ना करते हुए सात दिसंबर शाम पाँच बजे तक आपको इसके अंदर आप एडिटिंग कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसमें काफ़ी सारे पॉइंट्स दिए हैं, टोटल सिक्स पेजेस है। अगर मैं टोटल सिक्स पेजेस पढ़ूंगी तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो ये जो पीडीएफ फाइल है ये मेरा Telegram Channel है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दूंगी, तो वहाँ से ये वहाँ ये पीडीएफ में डालूंगी तो वहाँ से आप डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। सारे के सारे जितने भी पॉइंट्स दिए हैं इंस्ट्रक्शन के वो सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। और एक्चुअल में ये है उत्तराखंड स्टेट का नोटिस, लेकिन ये जो पॉइंट्स दिए गए हैं ये सभी स्टेट के नोटिस के ऊपर अप्लाई होता है। सभी स्टेट का जो स्टेट कोटा की जो सीट होगी, councelling होगी, उन सभी के ऊपर अप्लाई होने वाला है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। Okay, thank you friends.